हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल crypto tree में। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे से होंगे। तो बेसिकली आज हम बात करने वाले हैं ऐसी सेवन कॉमन मिस्टेक की जो हमें अवॉइड करना चाहिए Crypto trading में एज अ बिगनर। तो ये वीडियो बिगनर ट्रेडर लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखें एंड स्किप ना करें एंड वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस इसमें जो जो पॉइंट बताया वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है एज अ बिगनर के लिए। तो वीडियो को पूरा देखें एंड वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम सीधा अपने टॉपिक पे चलते हैं। जो पहला इम्पॉर्टेंट पॉइंट है या यूँ कह लीजिए जो पहली कॉमन मिस्टेक है जो कि बहुत सारे न्यू traders लोग करते हैं Crypto मार्केट में, तो वो पहला पॉइंट है गेटिंग रिच क्विक। मीन्स बहुत सारे न्यू traders लोग मार्केट में एंटर होते हैं एंड वो ये सोच के एंटर होते हैं कि हमें इस मार्केट से जल्द से जल्द अमीर बनना है एंड जल्द से जल्द पैसा कमाना है। बट ऐसा नहीं है, because हमें मार्केट को समझना पड़ता है, मार्केट के मूव को देखना पड़ता है। मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल है, मार्केट को पहले अच्छे से समझो एंड फिर अपना मनी इन्वेस्टमेंट करो। एंड सबसे पहली बात कि आप लर्निंग में फोकस करो। अगर एक बार आप लर्निंग कर लिए, आप अच्छे से मार्केट को समझ लिए, मार्केट के जो पैटर्न, चार्ट पैटर्न है आपने सीख लिए, आपने लर्निंग एक मरतबा कर ली तो ऑटोमेटिकली आपकी अर्निंग होने लग जाएगी एंड आप धीरे-धीरे एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं मार्केट में। तो जो सबसे पहली मिस्टेक थी कि आप सोचते हैं कि हम मार्केट से जल्द से जल्द अमीर बन जाएं, इसे अवॉइड करना चाहिए। जो हमारा सेकंड पॉइंट है trading विदाउट अ प्लान। बहुत सारे traders लोग मार्केट में इंटर हो जाते हैं बिना किसी प्लान के एंड वो कॉइन को बाय करते हैं इस ऐसी होप लगा के कि ये हमें प्रॉफिट दे के जाएगा। बट इधर पर इधर पे ज़्यादातर पॉसिबिलिटी ये होती है कि वो ट्रेड जो है उनके अगेंस्ट जाता है, because उनके पास कोई प्लान्स नहीं होता है एंड वो ना चार्ट देखते हैं, ना fundamental analysis करते हैं, ना Technical analysis करते हैं एंड डायरेक्ट वो बाय कर लेते हैं। तो इधर पे ज़्यादातर पॉसिबिलिटी रहती है कि वो ट्रेड इनके अगेंस्ट जाएगा एंड उनको प्रॉफिट की जगह पे लॉसेस होने लगते हैं। तो जो न्यू traders लोग हैं जो Crypto मार्केट में इंटर हुए हैं, उनको ये बात याद रखनी चाहिए कि कोई भी trading करें तो वो अपने एक प्लान के हिसाब से करें, विदाउट प्लान trading ना करें। तो ये एक बड़ी मिस्टेक है जो कि हमें avoide करना चाहिए एज अ बिगनर। एंड जो हमारा तीसरा पॉइंट है जो हमें trading में avoide करना चाहिए वो है trading with bigger position size than you should. ये जो मिस्टेक है मोस्टली फ्यूचर trading में होती है। जैसे कि आप फ्यूचर trading करते हैं एज अ बिगनर, आपको फ्यूचर trading के बारे में कुछ इतना आइडिया नहीं रहता क्योंकि आप बिगनर हो एंड आप जस्ट मार्केट में इंटर हुए हो, आप पहले सही से स्पॉट trading करना सीखें एंड फिर उसके बाद फ्यूचर trading, मार्जिन trading में आप एंटर करें। मार्केट को पहले समझें, मार्केट कैसे रिएक्ट करती है एंड फिर उसके बाद में फ्यूचर trading करें। तो ये जो मिस्टेक होती है ये फ्यूचर trading में होती है। आपको बेसिकली ये भी आइडिया नहीं रहता है कि हमें इस प्राइस रेंज से शॉर्ट करना है या लॉन्ग करना है। आपने जैसे किसी को देखा कि वो हंड्रेड एक्स की लेवरेज लेके लॉन्ग कर रहा है, आपने उसको देखते हुए आपने भी अपनी एक लॉन्ग की पोजीशन ऑन की एंड आपने भी हंड्रेड एक्स का लेवरेज लिया, बट आपने रिस्क मैनेजमेंट नहीं किया है। आप अभी नए नए मार्केट में इंटर हुए हैं तो पहले आप मार्केट को अच्छे से समझिए एंड आपने लॉन्ग की पोजीशन ऑन की बट इधर पे कुछ ऐसा हुआ जो बड़े बड़े वेल्स हैं एंड मार्केट ऑपरेटर हैं, उन्होंने मार्केट को मैनिपुलेट कर दिया एंड मार्केट क्रैश हो गई। तो आपने जो मतलब लॉन्ग की पोजीशन ऑन की थी वो आपके अगेंस्ट चले गई एंड आपका जो भी पोर्टफोलियो था वो पूरा लॉस हो गया। तो ये एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक है जो कि एज अ बिगिनर कोई भी ट्रेडर को नहीं करना चाहिए। तो इसे इसे टोटली avoide करना चाहिए as a beginner trader. And जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है opening a trade because the market has to reverse eventually. बहुत सारे जो न्यू traders रहते हैं उनको मार्केट के ट्रेंड्स के बारे में कुछ आइडिया नहीं रहता है बिकॉज वो अभी न्यूली मार्केट में इंटर हुए हैं तो उन्हें मार्केट के ट्रेंड के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं रहता है एंड वो मार्केट के ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड करते हैं। लाइक जैसे फॉर एग्जांपल अभी प्रीवियस बुल रैली में जैसे मेटावर्स का ट्रेंड था, डेफी का ट्रेंड था, बट जो भी वो टाइम में न्यूली इंटर हुआ है उन्हें कुछ आइडिया नहीं था बिकॉज वो न्यू न्यू मार्केट में इंटर हुए थे, तो उन्हें जो कॉइन ठीक लगा वो बाय कर लिए एंड वो एक अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं बना सके एंड उधर से मार्केट धीरे धीरे गिरा तो उनके जो पोर्टफोलियो है 90 टू 95 परसेंट डाउन हो गए। एंड मार्केट गिरने की वजह आप जानते ही हैं, बहुत सारी नेगेटिविटी थी, बहुत सारी फट थी, बहुत सारी नेगेटिव न्यूज़ थी एंड यूक्रेन एंड रशिया का वॉर वाली सिचुएशन थी जिसकी वजह से मार्केट कई बार क्रैश हुआ एंड मोस्टली न्यू traders लोग के जो पोर्टफोलियो था 90 टू 95 परसेंट डाउन चल रहा है बिकॉज उन्हें मार्केट में एंट्री तो की बट उन्हें ट्रेंड का कुछ आइडिया नहीं था। उन्होंने जो अपना कैपिटल था, अपना पैसा था, वो ऐसे कॉइन में इन्वेस्ट किया जिसका कुछ ट्रेंड ही नहीं है, लाइक मीम कॉइन, ऐसे पैनी बहुत पैनी crypto करेंसी, बहुत सारी ऐसी पैनी crypto करेंसी थी, उन्होंने उसमें इन्वेस्टमेंट किया। तो हमें मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से ही अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, हमें मार्केट के ट्रेंड को फॉलो करना चाहिए, तो हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है इन फ्यूचर मार्केट से। तो हमें इस बात को ध्यान रखना चाहिए।
एंड अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो है हमारा कॉपी trading इन्फ्लुएंसर, ये एक सेंसिटिव टॉपिक है, बहुत सारे लोग इस बारे में बात नहीं करना चाहते, बट आज हम इसके बारे में बात करेंगे। बहुत सारे जो न्यू traders लोग रहते हैं वो ये गलती करते हैं, वो इन्फ्लुएंसर लोग को देखते हैं एंड कॉपी करते हैं एंड कॉपी करके वो अपनी trading करते हैं। लाइक जैसे अभी एक इन्फ्लुएंसर है, उसने फ्यूचर ट्रेड ओपन किया एंड फ्यूचर ट्रेड में उसने हंड्रेड एक्स की लेवरेज ली, बट वो जो इन्फ्लुएंसर है उसे पता है मुझे स्टॉप लॉस अपना कहाँ लगाना है, मुझे प्रॉफिट कहाँ बुक करना है, मुझे अपनी पोजीशन कहाँ क्लोज़ करनी है। वो because के वो जो इन्फ्लुएंसर है वो पहले लर्निंग किया है एंड वो अब प्रोफेशनल ट्रेडर बन चुका है, बट आप न्यू traders हो तो आप टोटली avoide करो कॉपी trading करने की, because आप न्यू ट्रेडर हो, आप पहले लर्निंग पे फोकस करो। आप अगर एक मरतबा लर्न कर लिए तो ऑटोमेटिकली अर्निंग होने लग जाएगी आपकी, तो आप इस बात का ध्यान रखें। ये बा-, ये बात तो हुई फ्यूचर trading की, बट स्पॉट trading में भी बहुत सारे इन्फ्लुएंसर की बहुत सारे न्यू traders लोग कॉपी करते हैं। फॉर एग्जांपल अभी जो, अ, इन्फ्लुएंसर है उसको प्रॉपर आइडिया है मुझे कौन से कॉइन में इंटर होना है, कौन से प्राइस से इंटर होना है, मुझे कौन से कॉइन बाय करना है। इफ़ अगर वो मीम कॉइन में भी इंटर हो रहा है, मीम कॉइन भी बाय कर रहा है, तो उसे पता है मेरा बाइंग रेंज क्या रहेगा एंड मेरा सेलिंग रेंज क्या रहेगा एंड मुझे कितना प्रॉफिट बुक करके मुझे सेल करना है, तो उसे एक प्रॉपर आइडिया होता है। बट आप न्यू ट्रेडर हो, आपको इसका कुछ भी आइडिया नहीं है, तो आप कॉपी trading avoide करो एंड कोशिश करो अपनी खुद से लर्निंग करने की एंड फोकस करो अपने लर्निंग के ऊपर। तो आपको ध्यान रखना है कि आप as a new trader copy trading को avoide करो। एंड जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जो हमें avoide करना चाहिए एज अ बिगनर ट्रेडर, वो है कॉन्स्टेंटली स्विचिंग सिस्टम। जो न्यू traders होते हैं वो एनालिसिस तो करते हैं, Technical analysis करते हैं, बट वो सोचते हैं कि हमें कुछ ऐसा सिस्टम मिल जाए, कुछ ऐसा इंडिकेटर मिल जाए जिससे हमें जल्द से जल्द बहुत सारा प्रॉफिट हो जाए एंड हम बहुत सारा प्रॉफिट अर्न कर सकें। एंड इसी के कारण वो लोग बहुत सारे इंडिकेटर प्लॉट करते हैं, बहुत सारे इंडिकेटर लगाते हैं एंड लास्ट में फ्रस्ट्रेट होके सिस्टम बंद करके बैठ जाते हैं। तो ये तो बात हो गई constantly switching system technical analysis के बारे में। बट बहुत सारे जो न्यू traders लोग रहते हैं वो एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज में स्विच होते हैं, जंप करते हैं, बट उनको कुछ आइडिया होता नहीं है कि हमारा जो फंड है, जो भी crypto करेंसी है, हमें उसे कैसे ट्रांसफ़र करना है। एंड कभी-कभी वो इसी के कारण एक बहुत बड़ा लॉस कर बैठते हैं। तो एज अ बिगनर ट्रेडर हमें इस चीज़ को avoide करना चाहिए। हम जिस प्लेटफॉर्म में हैं हमें उस प्लेटफॉर्म में फोकस करके trading करना चाहिए एंड इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। एंड अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो कि हमें trading में avoide करना चाहिए एंड ये हमारा आखिरी पॉइंट है trying to trade news. For example, जो बहुत सारे न्यू traders लोग रहते हैं वो न्यू मार्केट की न्यूज़ को फॉलो करते हैं। फॉर एग्जांपल, कोई पॉजिटिव न्यूज़ आई तो मार्केट अप ट्रेंड में रिएक्ट करती है, बट कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई न्यूज़ आती है बट मार्केट उसके अगेंस्ट रिएक्ट करती है। वो इसलिए होता है बिकॉज जो मार्केट के बड़े-बड़े ऑपरेटर, बड़े-बड़े वेल्स लोग रहते हैं वो मार्केट को मैनिपुलेट करते हैं। तो बहुत सारे जो न्यू traders लोग रहते हैं वो मार्केट की न्यूज़ को फॉलो करके ट्रेड ओपन करते हैं, ट्रेड लेते हैं, बट कभी-कभी क्या होता है कि उनको इसी के कारण एक बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। तो हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए एंड हमें इस मिस्टेक को भी अवॉइड करना चाहिए। एज अ बिगनर ट्रेडर हमें इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए एंड ये सारी मिस्टेक को अवॉइड करना चाहिए। ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल वाले आइकन को प्रेस करें for more latest video updates के लिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें बिकॉज आपके एक लाइक से हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है एंड एक ऐसी वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है। सो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल वाले आइकन को प्रेस करें एंड लाइक करें।